So hey guys and what's up, this is Ankan here and you guys are watching the EngineMAN. And guys, आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसा अति चर्चित टॉपिक के ऊपर, जिस टॉपिक के ऊपर काफ़ी बार चर्चा किया जाता है एंड बातचीत किया जाता है। और ये टॉपिक है कि हमें एक साठ हज़ार रुपये के अंदर एक मक्खन पीसी बिल्ड चाहिए, जिस पीसी के अंदर गेमिंग भी हो, एडिटिंग भी हो और हल्की फुल्की स्ट्रीमिंग भी हो। तो ये टॉपिक ना काफ़ी बार चर्चा किया जाता है। तो भाई मैंने सोचा कि यार क्यों ना सबका मदद किया जाए एंड इस बात पे थोड़ा रोशनी डाला जाए। तो गाइस, जैसे कि आप लोगों को पता है कि आज भी इस वीडियो के लिए मैं मदद लेने जा रहा हूँ the one and only GameSouk dot in की। तो चलो भाई बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो गाइस यहाँ पे हम आ चुके हैं हमारा पहला पीसी बिल्ड के ऊपर, जिस पीसी बिल्ड पे हम लोगों को देखने को मिल जाता है एक इंटेल कोर I three का पीसी। और ये पीसी बिल्ड बस आपको फिफ्टी वन थाउजेंड रुपीज़ के अंदर अंदर आपको पड़ जाने वाला है। तो थोड़ा डीप में बात किया जाए, इस पीसी का पर्पस है कि आपको अच्छा लेवल का गेमिंग कराने वाला है, अच्छा लेवल का एडिटिंग कराने वाला है। बस एक चीज़ को छोड़ के सिर्फ स्ट्रीमिंग के लिए इस पीसी के साथ मत जाना भाई, इस पीसी पे आप स्ट्रीमिंग नहीं कर पाओगे। मैं लिख के दे देता हूँ कि इस पीसी में आपका स्ट्रीमिंग की लग जाने वाली है व्हाट, तो मत जाना भाई इस पीसी के साथ, कतई मत जाना अगर आपको स्ट्रीमिंग करना है अच्छा खासा। बाकी बात किया जाए इसका सीपीयू के बारे में, तो यहाँ पे Intel core i three ninety one hundred F use किया गया है, जो कि एक चार को चार थ्रेड का प्रोसेसर है। फिर उसके साथ मदरबोर्ड पे एम एस आई का H three one zero M pro V D H plus use किया जा रहा है एंड एस एस डी पे crucial B X five hundred की टू फोर्टी जी बी के एस एस डी यूज़ किया गया है। एच डी डी में डब्ल्यू डी ब्लू की वन टी बी का एच डी डी की यूज़ किया गया है। पी एस यू पे एंटेक का V P four fifty watt use किया जा रहा है। साथ में केस में हम यूज़ कर रहे हैं गीगाबाइट के तरफ से आने वाला C two hundred glass and G P U जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है वो है इनो थ्री डी की G T X sixteen sixty, जो कि एक G D D R six variant है। यहाँ पे ये मेंशन किया नहीं गया कि फोर जी बी या सिक्स जी बी, बट मेरे हिसाब से इस पे आपको फोर जी बी देखने को मिल जाता है। रैम पे हम यूज़ कर रहे हैं जी स्किल की Ripjaws V sixteen G B eight G B की दो स्टिक जो कि डुअल चैनल पे और जो कि क्लॉक्ड है थ्री थाउजेंड मेगाहर्ट्ज़ पे। और ओ एस पे आपको विंडोज़ टेन की प्रोफेशनल ट्रायल देखने को मिल जाता है, जिसमें कोई डिफरेंस नहीं होता विंडोज़ टेन के प्रोफेशनल वर्जन से, सिवाय के नीचे एक विंडोज़ टेन की या ये बोल सकते हो कि विंडोज़ की एक वाटरमार्क बनी हुई आती है। बाकी इसके अलावा आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली इस पीसी में, एकदम ten eighty P high to ultra settings में आपको गेमिंग कराने वाले हैं। एंड अगर आपके पास फ्री सिंक मॉनिटर है तो ये आपको hundred plus F P S देने का कैपेबिलिटी रखता है अगर मीडियम टू हाई सेटिंग्स पे खेलते हो।
वही बात कर रहे जाए, अगर आप अल्ट्रा सेटिंग्स पे खेलते हो इस पे तो आपको कहीं ना कहीं ये आपको नाइन्टी के नाइन्टी एफ पी एस पर ही रख देगा, आपको नाइन्टी एफ पी एस पर आपको रखने वाला है। तो मेरे हिसाब से जिसका बजट अभी फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ है फिलहाल के लिए, आप इस पीसी के साथ जा सकते हो, काफ़ी कमाल पीसी है भाई। इसके बाद हम चलते हैं हमारा नेक्स्ट पीसी के तरफ, जो कि थोड़ा सा मेरे हिसाब से बेटर वैल्यू आपको ऑफर करने वाला है अगर आप कोई भी प्रोडक्टिविटी वाला काम करना चाहते हो, जैसे कि आपका एडिटिंग हो गया या स्ट्रीमिंग हो गया। स्ट्रीमिंग पे भी ये पीसी काफ़ी कैपेबल है अभी भी। तो इसमें हमको देखने को मिल जाता है A M D की Ryzen three thirty one hundred, motherboard में आपको देखने को मिल जाता है B four fifty pro M dot two max. यहाँ पे मैं एक बात बोलना भूल गया कि यहाँ पे जो हमको A M D की Ryzen three thirty one hundred देखने को मिलता है, ये एक चार कोर आठ थ्रेड का प्रोसेसर है। पिछले वाला चार कोर चार थ्रेड का था, ये चार कोर आठ थ्रेड का है। तो कहीं ना कहीं आपका स्ट्रीमिंग भी ये करवाने का कैपेबिलिटी रखता है, वो भी टेन एटी पी पे नहीं, बल्कि हाँ बता सकते हो आप टेन एटी पी पे जा सकते हो, बट आपको पिक्सल गैप्स देखने को मिल जाएगा। तो सेवन ट्वेंटी पी पे आप चलाओगे तो बेटर रहेगा। वही अगर आप एस एस डी का बात करें तो यहाँ पे डब्ल्यू डी ग्रीन की टू फोर्टी जी बी की M dot two S S D use किया गया है। पी एस यू के जगह पे जो कि पावर सप्लाई है वो एंटेक की V P four fifty watt use की गई है। वही केस की बात करें तो एंटी स्पोर्ट्स की three hundred T G use किया गया है और जी पी यू पे यहाँ पे इनो थ्री डी की G T X sixteen sixty super use किया गया है, जो कि एक G D D R six variant है और जिसमें सिक्स जी बी की वी रैम आपको देखने को मिल जाता है। साथ में अगर वहीं पे बात किया जाए कि रैम की बात, तो यहाँ पे जी स्किल रिपजॉस की we sixteen G B जो कि डुअल चैनल में यूज़ किया गया है, एक D D R four three thousand megahertz की रैम यूज़ किया गया है। साथ में आप विंडोज़ टेन की प्रोफेशनल ट्रायल मिल जाता है। वही अगर मैं बता बताया जाए कि एच डी डी के बारे में, तो यहाँ पे आप वन टी बी की डब्ल्यू डी की एस एस डी यूज़ कर सकते हो, जिसमें आपको प्राइस लगभग लगभग फिफ्टी सिक्स थाउजेंड पड़ता है। बट वही आप एच डी डी के अलावा यूज़ करोगे, नॉन पे यूज़ करोगे, तो वही आपको fifty two thousand three hundred seventy rupees का देखने को मिल जाता है, जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी वैल्यू फॉर मनी पीसी बन जाता है और आपको लॉन्ग टाइम पे काफ़ी बेनिफिट देने वाला है ये पीसी। तो अभी के अभी अगर आपको पीसी बिल्ड करना है तो आप ज़रूर से जा सकते हो इस बिल्ड के साथ, जो कि एक काफ़ी कमाल बिल्ड मेरे को लगा है इन लोगों की तरफ से। और इसके बाद चलते हैं आज की आखिरी बिल्ड, जो कि एक कोर आई फाइव के ऊपर बनाई गई एक पीसी है। और इस पीसी का जितना भी बात करूं वो होगा मान के चलो गेमिंग एंड एडिटिंग। भाई इसके लिए भी आप स्ट्रीम को स्ट्रीमिंग को रख सकते हो, बट आपको कहीं ना कहीं एफ पी एस वगैरह पे आपको कॉम्प्रोमाइज़ करने को पड़ सकता है, क्योंकि यहाँ पे हम यूज़ कर रहे हैं सी पी यू में इंटेल के core i five ninety four hundred F, जो कि एक नाइन्थ जनरेशन का प्रोसेसर है, एंड इसमें आपको छः कोर थ्रेड देखने को मिल जाता है।
जो कि पिछले वाले में आपको कोर तो कम देखने को मिलता था बट थ्रेड ज़्यादा देखने को मिल रहा था। बट इंटेल का अगर बात की जाए core to core performance A M D से थोड़ा सा बेटर हुआ करता था, जो इस जनरेशन पे बेस्ड है। तो यही पे अगर हम बात किया करें इसका गेमिंग परफॉर्मेंस पे, आपको मक्खन गेमिंग करा सकता है। टेन एट्टी पी पे ये आपको आराम से one forty four F P S तक प्रमोट कर सकता है अल्ट्रा सेटिंग्स पे। मदरबोर्ड पे यहाँ पे हम यूज़ कर रहे हैं एम एस आई से आने वाला H three ten M Pro V D H plus. S S D में हम यूज़ करने वाले Crucial B X five hundred two forty G B के S S D. H D D पे हम यूज़ करने वाले डब्ल्यू डी ब्लू की तरफ से आने वाला वन टी बी की एस एस डी। और इसके अलावा हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं पी एस यू पे Antec V P five fifty watt वाला। केस पे हम यूज़ कर रहे हैं एंटी ई स्पोर्ट्स की three hundred T G. G P U पे हम यूज़ करने वाले हैं इनो थ्री डी का G T X sixteen sixty super, जो कि फिर से एक G D D R six six G B वाला वेरिएंट होने वाला है। रैम में हम यूज़ करने वाले हैं जी स्किल रिपजॉस we sixteen G B, जो कि डुअल चैनल पे हम लगाने वाले हैं, जो कि क्लॉक्ड होगा थ्री थाउजेंड मेगाहर्ट्ज़ पे। ओ एस पे हम यूज़ करने वाले हैं विंडोज़ टेन की प्रोफेशनल ट्रायल। और ये पीसी बिल्ड आपको आराम से टेन एट्टी पी हाई सेटिंग्स पे one forty four F P S देने का काबिलियत रखता है। बट स्ट्रीमिंग करते टाइम आपको इस पीस से उतना उम्मीद नहीं रखना है, क्योंकि भाई इंटेल मल्टीटास्किंग में ख़त्म है भाई। तो मेरे हिसाब से अगर आप पूछोगे कि most value for money P C कौन सा है, आज जितना भी हमने डिस्कस किया उनमें से, तो मैं कभी भी आपको नहीं बोलूँगा कि अगर आपको प्रोडक्टिविटी वाला काम करना है तो इंटेल आई फाइव के साथ जाए। आप ज़रूर से ज़रूर आप Ryzen three thirty one hundred के साथ आप ज़रूर जा सकते हैं, या थर्टी थ्री हंड्रेड एक्स मिल रहा है तो उसके साथ भी आप ज़रूर से जाए। बट अगर आपको एकदम आ, मतलब मक्खन लेवल की गेमिंग करना है ना, या आपको बड़े बड़े ई स्पोर्ट्स कंपटीशन में जाना है, तो आप इंटेल के साथ जा सकते हैं। अगर आपका बजट टाइट है तो Intel core i five ninety four hundred F उसके लिए बुरा चॉइस नहीं है भाई। तो यही थी कुछ पीसीज आज के लिए भाई, जो कि मेरे को आपको दिखाना था और मेरे को लगा कि आपको मे बी थोड़ा मदद हो जाएगा। तो गाइज इतना ही था आज का वीडियो में। आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा है। अगर अच्छा लगा है तो ज़रूर से लाइक ठोकना, चैनल पे नए हो तो ज़रूर से सब्सक्राइब करना। नीचे दी गई डिस्कॉर्ड लिंक पे आप ज़रूर से ज्वाइन कर सकते हो। हमारा हर वीकेंड्स एंड बीच बीच में हम गेमिंग का लाइव स्ट्रीम्स करते रहते हैं। और इसके अलावा हमारे चैनल पे ऐसे ही tech and P C related contents भी आता रहता है। तो गाइस ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपना दोस्तों के साथ ये वीडियो, तो उन लोगों को भी मदद हो सके। इसके अलावा नीचे मेरा फेसबुक एंड इंस्टाग्राम लिंक दी हुई है, वहाँ पे जाके आप फॉलो कर सकते हो और कोई भी डाउट है तो वहाँ पे आप ज़रूर से पूछ सकते हो। तो गाइस मिलता हूँ आप लोगों से एक नए वीडियो में। Till then good bye and as always see you guys.